राधे राधे बंधुओं, बहुत स्वागत है आपका न्यूज नेशन के digital platform News Nation Stuti पर। बंधुओं, कार्तिक मास के पंच दिवसीय उत्सव का आखिरी उत्सव है भाई दूज का महापर्व। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि ये पर्व कितना खास है, इस पर्व को किस तरह, किस तिथि में, किस मुहूर्त में मनाना चाहिए जिससे कि भाई बहन के बीच प्यार बढ़े, उन दोनों के बीच सामंजस्य बढ़े, भाई की दीर्घायु हो, भाई को आरोग्यता प्राप्त हो, भाई को सुख समृद्धि प्राप्त हो। भाई दूज का पर्व है क्या, इन सभी बातों की चर्चा करेंगे। साथ ही इस वीडियो में आपको विशेष बात बताएंगे कि भाई दूज और रक्षाबंधन पर्व में क्या अंतर है। बंधुओं, मैं हूं हरि गोपाल शर्मा। बंधुओं, कार्तिक मास में कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी से लेकर शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि तक पांच दिन का दीपोत्सव पर्व मनाया जाता है। इन पांच दिनों को यम पंचक भी कहा जाता है। इन पांच दिनों का सबसे आखिरी पर्व है भाई दूज का पर्व। हम पहले दिन धन त्रयोदशी मनाते हैं, भगवान धन्वंतरी का जन्मोत्सव, खरीदारी करते हैं। दूसरे दिन हम नरक चतुर्दशी मनाते हैं, हनुमान जी का जन्मोत्सव पर्व मनाते हैं। तीसरे दिन मां महालक्ष्मी का जन्मोत्सव पर्व मनाते हैं और चौथे दिन भगवान गोवर्धन का पूजा करके उनका अन्नकूट महोत्सव मनाते हैं और पांचवें दिन भाई दूज का पर्व मनाया जाता है। इस साल द्वितीया तिथि दो नवंबर को रात आठ बजकर बाईस मिनट पर शुरू होगी और तीन नवंबर को रात दस बजकर छह मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए उदया तिथि में तीन नवंबर को भाई दूज का पर्व मनाना बेहद शुभ होगा। यदि इस बार के भाई दूज पर्व की बात करें तो इस बार बड़ा दुर्लभ संयोग है कि इस बार भाई दूज के पर्व पर सौभाग्य योग और शोभन योग ये दोनों बनेंगे। सुबह ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा, इसके बाद शोभन योग शुरू होगा। ये दोनों योग बड़े विशेष माने जाते हैं। इन योगों के होने से कार्यों में शुभता प्राप्त होती है, कार्यों में सिद्धियां प्राप्त होती है, भजन पाठ पूजा मंत्र जप का पूर्ण फल प्राप्त होता है। तो ये बड़ा दुर्लभ संयोग है इस बार भाई दूज पर कि सौभाग्य योग और शोभन योग के संयोग में इस बार का भाई दूज पर्व मनाया जाएगा। बंधुओं, अब बात करते हैं भाई दूज पर्व के तिलक के विशेष मुहूर्त की। वैसे तो आप पूरे दिन अपनी सामर्थ्य के अनुसार, अपनी व्यवस्थाओं के अनुसार भाई दूज का पर्व मना सकते हैं, लेकिन विशेष मुहूर्त की बात की जाए तो दोपहर में अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त में आप तिलक करते हैं, बहनें अपने भाई का भाई दूज का पर्व मनाते हैं तो उत्तम रहता है। यदि दूसरे मुहूर्त की बात करें तो दूसरा मुहूर्त है विजयी मुहूर्त। ये दोपहर एक बजकर पचास मिनट से दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। तो इस मुहूर्त में भी आप अपने भाई का टीका करके भाई दूज का पर्व मना सकते हैं। यदि हम शुभ मुहूर्त की बात करें इस पूरे दिन के, पूरे पर्व के, तो दोपहर एक बजकर छह मिनट से लेकर तीन बजकर सत्रह मिनट तक का ये जो समय है, इसकी लगभग अवधि है दो घंटे ग्यारह मिनट। ये इस साल का भाई दूज पर्व मनाने का सबसे उत्तम, सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। यदि आप दोपहर एक बजकर छह मिनट से लेकर तीन बजकर सत्रह मिनट के बीच में आप भाई दूज का पर्व मनाते हैं, बहन आपके टीका करती है, आप उसको उपहार देते हैं, उसका आशीर्वाद लेते हैं, तो ये पर्व आपके लिए बेहद शुभ हो जाएगा। आपको जीवन में सुख, शांति, समृद्धि की प्राप्ति होगी। हमारे शास्त्रों में शुभ मुहूर्त की विशेष महिमा है, जिसमें किया गया कार्य शुभता को प्राप्त होता है, सिद्धियां प्राप्त होती हैं, उन्नति प्राप्त होती है, आरोग्यता प्राप्त होती है। तो सबसे विशेष मुहूर्त एक बजकर छह मिनट से लेकर तीन बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। बंधुओं, अब बात करते हैं कार्तिक मास के इस पर्व की। कार्तिक मास की द्वितीया तिथि को भाई दूज का पर्व मनाया जाता है। ये पर्व रक्षाबंधन के बाद बहन और भाई के प्रेम का दूसरा सबसे बड़ा पर्व है। इस पर्व के दौरान बहनें अपने भाई की दीर्घ आयु की कामना करती हैं, उनकी आरोग्यता की कामना करती हैं, उनके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि की कामना करती हैं। तो ये पर्व भाई बहन के प्रेम का पर्व है। इस पर्व की शुरुआत द्वापर युग में हुई थी, जब यमदेव अपनी बहन यमुना जी के यहाँ पधारे थे। यमुना जी ने अपने बहन भाई का, यमदेव का स्वागत किया, उनको तिलक किया। ये कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि थी, तभी से ये भाई दूज का पर्व शुरू हुआ। तो बंधुओं, इस पर्व को आपको पूरे श्रद्धा भक्ति के साथ मनाना चाहिए। इस पर्व को मनाने के बाद ही आपका दीपोत्सव पर्व का पांचवा पर्व पूरा होता है और पंच दिवसीय उत्सव पूरा होता है। इस दिन हमें विशेष रूप से यमदेव और यमुना महारानी की पूजा करनी चाहिए, भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए, अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। इस दिन आप व्रत संकल्प लेकर के पूजा उपासना करें। उस तिलक करने के बाद ही बहन और भाई दोनों ही भोजन ग्रहण करें, साथ साथ बैठ करके एक ही थाली में। इस तरह से हमें इस पर्व को मनाना चाहिए। अब बंधुओं, बात करते हैं कि ये पर्व भाई दूज का पर्व और रक्षाबंधन का पर्व, इन दोनों में क्या अंतर है। देखिए, रक्षाबंधन के पर्व के दिन बहन अपनी भाई के यहां जाकर के राखी बांधती है। इसके साथ इस पर्व की रक्षाबंधन की कथा भी जुड़ी हुई है। जैसा कि हम राखी का, जब हम राखी बांधते हैं तो उसके लिए एक मंत्र बोलते हैं, येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वाहं प्रतिबदनामि रक्षे माचल माचल। ये राजा बलि और माँ लक्ष्मी से जुड़ा हुआ पर्व है। यानी कि सबसे पहले लक्ष्मी जी ने अपने बलि, राजा बलि को, दैत्यराज थे, उनको अपना भाई बनाया था और उनके रक्षा सूत्र बांधा था। तो लक्ष्मी जी स्वयं चल करके उनके पाताल लोक गई थी। इसके पीछे कथा भी है कि राजा बलि जब यज्ञ कर रहे थे तब वामन अवतार लेकर के भगवान ने उससे सारी तीन पग में उससे सब कुछ मांग लिया था। दो पग के अंदर ही उसका सारा साम्राज्य भगवान के चरणों में आ गया था। राजा बलि बड़े प्रसन्न थे, लेकिन तीसरे के लिए भगवान ने पूछा, अब कहाँ इस पैर को रखूं? तो राजा बलि ने अपना सिर नीचे कर दिया कि आप मेरे सिर पर अपना चरण रख दीजिए। राजा बलि दैत्य कुल में प्रकट हुए, लेकिन भगवत भक्त थे। भगवान ने उनके सिर पर पैर रख करके उनको आशीर्वाद दिया, साथ ही कहा कि आपको जो वरदान मांगना है आप वरदान मांगिए। तब राजा बलि ने वरदान मांगा कि मुझे हर पल हर क्षण आपका दर्शन होता रहे।
ऐसा वरदान मांगने पर भगवान ने उसको वचन अनुसार वरदान दिया। इस वचन की वजह से भगवान को भी राजा बलि के यहाँ जाकर के रहना पड़ा, जिसकी वजह से राजा बलि को उनका दर्शन होता रहे। जब माता लक्ष्मी को ये बात पता लगी कि मेरे पति भगवान विष्णु राजा बलि के यहाँ पाताल लोक में है, तो माँ लक्ष्मी उनको वापस लेने के लिए रक्षा सूत्र लेकर के पाताल लोक राजा बलि के यहाँ जाती हैं और उनको अपना भाई बनाती हैं। राजा बलि उनसे राखी बंधवाते हैं, रक्षा सूत्र बंधवाते हैं और कहते हैं, बहन तुम्हें जो मांगना है वो मांग लीजिए। तब महालक्ष्मी कहती हैं कि मेरे पति आपके यहाँ हैं, आप उनको छोड़ दीजिए, उनको आज्ञा दीजिए कि वो अपने वैकुंठ लोक को पधारें। राजा बलि बड़े प्रसन्न हुए। वो पहले तो नहीं पहचान पाए कि ये माँ लक्ष्मी आई है, लेकिन जब उन्होंने ये मांगा तब राजा बलि भी कृतार्थ समझे अपने आप को और भगवान को वैकुंठ लोक के लिए विदा किया। तो रक्षाबंधन का पर्व तब से शुरू हुआ, यानी कि लक्ष्मी जी अपने भाई के यहाँ बलि के दरबार में पधारी थी। वहीं भाई दूज का जो पर्व है, ये पर्व कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। इसके पीछे भी यही कथा है कि इस पर्व में भाई अपनी बहन के यहाँ जाकर के तिलक कराते हैं, क्योंकि यमदेव जी स्वयं यमदेव यमलोक से निकल करके मथुरा पधारे थे अपनी बहन के घर। उनकी बहन ने उनको देखा तो आदर सत्कार किया और अपने भाई का खूब भोजन कराए। दोनों भाई बहन भाई ने साथ बैठ करके एक ही थाली में भोजन किया। बहन ने अपने भाई का टीका किया, अपने भाई की दीर्घायु की भगवान से उपासना की, कामना की। तो दोनों पर्वों में यह अंतर है कि रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाई के यहाँ जाती हैं और भाई दूज के दिन भाई को अपने बहन के घर जाकर के तिलक कराना चाहिए। तो बड़ा दोनों ही पर्व, ये दो ही पर्व सनातन धर्म में ऐसे हैं जो भाई बहन के प्रेम के प्रतीक हैं। तो हमें दोनों ही पर्व बड़े श्रद्धा भक्ति के साथ मनाने चाहिए। बंधुओं, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें। शुभ मुहूर्त में ही अपनी बहन से तिलक कराएं। यदि आपका ज्योतिष और धर्म से संबंधित कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को भाई दूज पर्व की मंगलमय शुभकामनाएं। यमदेव और महारानी यमुना की कृपा से हम सभी का जीवन मंगलमय हो, सुख शांति समृद्धि बनी रहे, यही हम कामना करते हैं। राधे राधे।